इस शहर को ये हुआ क्या, कहीं राग है, तो कहीं धुआ धुआ धुआ, क्यूं कोई कुछ नहीं बोलता, जुपचाप धुए को क्यूं छेलता, हो गई परताष्ट की अब इंतहा, बुझे सिग्रेट पीडी, दिखे जलती जहां, पबलिक प्लेस पर सिग्रेट पी ना मना ह उलंगन करने वर्वों का जुर्माना, धुम्रपान ना करें, ना करने दें, धुम्रपान पढ़ेगा मेहिगा। खुशी कौन नहीं चाहता, लेकिन किस कीमत पर धुम्रपान मेहिगा पढ़ता है। दुम्रपान आपके लिए हानिकारक है और आपके चाने वालों के लिए भी दुम्रपान पड़ेगा महंगा द्रिंकिंग इस इंग्जूरियोस तो हेल्थ हाँ बोलना किरपा मैं भी केस से बचतो गया लेकिन उस लड़की की वजए से लगभग मुझे अठारा लाग का नुक्साल हो गया जैसा अखवार वालों ने कहा अगर वैसा कुछ होता तब तो कोई बात भी थी ना यार मैंने तो भर पेट खाया भी नहीं और हला इतना ज्यादा मच गया तुम तो मेरे बारे में सब कुछ जानते हो अब तुमसे कोई बात छिपी तो है नहीं मैं अभी मुंबई पुने रोड पर हूँ जिसने मेरा टेस्ट लिया था ना उसने कहा कि कुछ भी नहीं हुआ है उसने तो सर्टीफिगट दे दिया था ना हाँ वो डॉक्टर है ना अरे कूरियन जोर्ज ना उसी के लिए तो मैं सारे रुपए लेकर वहां पहुँच रह हुआ है है हंटिंग के लिए गया हुआ है उससे उसका कोटा पूरा हो जाएगा Walker मैं तुम्हें बात में कॉल करता हूं यार आब ही मैं फोन राइंव टागता हूं अरे आरे Kemal लगा तार परेशान का थाथ है परेशान कर रही है कर रही है अरे तुम्हें कैसे बताशते ल मुझे तो जवाल लड़की दिख रही है। मुझे भी ऐसा ही लगता है सर। कम से कम 25 साल की तो होगी ही। सुनो तुम एक काम करो। उसको थोड़ी साइड दे दो। या आप क्या कह रहे हैं। अगर साइड दे दी तो आगे निकल जाएगी। अरे बेवकूब उसे आगे निकलने के लिए साइड मत देना। उसे ओवर्टेक करने दो और बराबर में आने दो। इस तरह लेवल टू लेवल। और मुझे उसे देखने दो। फिर हम तैरेंगे कि उसे छोड़ना है या फिर उसको छोड़के हम लोगों को आगे निकल जाना है। यह बात है। अब मैं समझ गया। थोड़ा थोड़ा नस्दीक लाओ। तीरे थीरे। तू एसे मत दे। ठीक है। अरे यह तो बहुत स्मार्टा संतोश। यहां हमने भात की और वहां वह समझ गे। यह तो मैं भी जानता हूं कि ऐसे मामलों में आपकी किसमत बहुत तेज है। आप तो जीत ही जाएंगे माली। अरे सासा चले। सुनो तुम यहां रही हो। यहां बहुत हाओ। हरे सुनों यहाओ। यहाओ यहाओ यहाँ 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 वाँ यहाँ जुग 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 करें युझ मेर, यह जआड़ा उना, आगफिछ डिए. यह जदो जदा है किसी जदोटीट हुआ है? यह जदोटी है किसी अनुटीट लोगलेटीटी जदोटी औरोटीटी इसाड़ा निक आता है? अनुटीट है? ठुबना सबस्टना में आुषा हुए ठीकन को लार, वार è लार से अके भropriभे रज़े प somethinक вже 15 त Revelation 거지ना कि आुषा हुए 7. वा जो जड़ा जो जो आड़ा कासी मली अब्दुल्ला वाल्द योसुफ कासी मली अब्दुल्ला वाल्द योसुफ मुल्जिम पर लगे सारे इल्जामातों में से अब तक कोई जुर्म सावित नहीं हुआ है और सरकारी पक्स पूरी तरह से हार गई है इसे लिए ये अदालत मुल्जिम को बाईज़त बरी करने का हुक्म देती है इतना ही नहीं अदालत इस बात से बेतिफाक रखती है कि गरीब औरतों के लिए सेवा केंद्र जो पुलिस रेंट में बंद किया गया है और दूसरी ऐसी ही संस्थाएं जो मुल्जिम चलाता था समाज के हित के लिए है और मुल्जिम का उदेश अच्छा है इसलिए मुल्जिम इन्हें पहले की तरह दुबारा चला सकता है इस केस में जो IPS ओफिसर अपॉइंट किया गया था वो बिल्कुल अनुभवी नहीं था और पुलिस के दुआरा इस केस में इकठा किये गए सारे सबूत और गवा एक तरफा पाए गए है और इसी तरह अदालत को ये भी लग रहा है कि पुलिस ओफिसर ने कुछ ज़्यादा ही तेजी और कम अनुभव का परचे दिया है सिर्फ एक खबर के अधार पर बिना किसी ठोस सबूत के उस आदमी के लिए जो समाज के लिए अच्छा काम करता है इंक्वारी अधिकारी की तफ्तीश प्रयाब नहीं है इस केस में अधालत को एक बात और खटकती है कि कुछ लोग बिना किसी जिम्मेदारी के अनाप शनाप खबरे लिख रहे हैं मनगढ़न कहानिया बना कर और बिना कोई सुबूत दिये अगर एक अखवार चाहे तो समाज में किसी को भी कुछ देर के लिए मुल्जिम बना सकता है ऐसे केसेज के लिए ये एक बहुत अच्छा उदाहरण है देखो मिलन मेरी बात सुनो उन्होंने अकभार वाला बोला लेकिन तुम्हारा नाम तो कही उन्होंने मेंशन नहीं किया न बात मत करो मुझे तुम इस मामली में मेरा नाम मेंशन करेंगे तभी तुम्हें सुकुन मिलेगा है न तुम्हारी बात मैंने मानी इसलिए आज मुझे ये सब सुनना पड़ रहा है एक बात तो तह है वकिल साब कि उस यूसुफ और उसके भाई याकूब के हाथों ही मेरी मौत लिखी है सुन तेरे जैसे कार पर तो यह जर्नलिजम बिल्कुल सूट नहीं करता तु इसे चोड़ कर कोई और सेफ नोकरी ढूंड़ ले तुम्हारी नोकरी जैसे मेरी नोकरी नहीं है तुम क्या कहते हैं मेरी नोकरी में प्रब्लम है केस खतम हो गया ना इसके बाद एक बार फिर से हम लोग अपील करेंगे अरे वाह कोई अपील करने की जुरुवत नहीं है एक काम करो अखिल तुम घर जाओ बारिश से पहले मुझे भी घर पहुंचना है दर असल यह अपील हम फिर से नहीं चाहिए शिरी हम अब क्या हुआ हम वह देखो तो तुम्हारी बाइक पर वैठा हुआ है दर असल कल मेरा एक इंपोर्टेंट केस है जिसकी फाइल में कोट में ही बूलाया हूं मैं उसे लेकर आता हूं तुम लोग यह रुखा है सारा किया धरा तेरा है और तू हस रहा है तू ना तू मुझे एक नए गिन मैं ही एक इसलिए मैं कह रहा हूं हिम्मत से जाकर अपनी बाइक निकलो इस बारे में वो आदमी तुम्हारा कुछ नहीं भीगाड़ पाएगा जा जा ना मैं जीब के पास रहूंगा तेरे जाने इसलिए पास जाने ढूँ कोछ दो है यो अजिएू को एछिए चुम्हारा तेरे तू पास रहा थे एक जड़ाँ आएगा दुम्हारा जाएगा है जिए एक फास जा कह रहा है जाएज के योरते उेजस से खोवित वाईवा अजा बाइक के चाबी दो याकूब, मुझे बहुत काम है अपना तहना हाथ वागे बढ़ाओ, मैं उस पर रख दूँगा ये वही हाथ है न, जिससे तुमने मेरे भाई के खलाफ लिखा था और इसलिए मैंने इसे अपने पास रखने का फैसला किया है आज के बाद तुम्हें खाना लिखना और शेविंग करना सब एक हाथ से ही करना पड़ेगा तुम और तुम्हारे भाई जिससे क्रिमिनल्स के खलाफ लिखने के लिए मेरे एक ही हाथ काफी है वो तो गया अब तु क्या करेगा अरे याकूब अगर तुम्हें अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करनी है तो उसके लिए ये जिगे सही नहीं है बाहर कहां पर आना है तुम बता दू मैं आ जाओंगा वहाँ पर वो तो नहीं होगा मिलन लेकिन मैं तुम्हारा हाथ इस कोड के सामने तोड़ना चाहता हूँ और वो भी आज ही के दिन जब मैंने देखा कि यहां काम करने की जगे कुछ कम है तो मैंने अपनी जीब बाहर ले जाकर खड़ी कर दी पब्लिक प्रॉपर्टी की जिम्मेदारी भी तो हमारी है ना हाँ याकूब भाई सरकारी पैसों से बने इन बूटों से मार खाने की इच्छा है क्या तुम अब घर जाओ घर जाकर एक बकरे को काट कर उसके सूप को अपने भाई को दो कस्टडी में पुलिस वालों ने उसके शरीर से बहुत खेला है वो कभी भी टपक सकता है फिर हमें दो कि अईध भाई पीजा पुलिस वालों भाई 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 प्रीणा प्रीणा है वो खेल गँ़ कि भाई भाई प्रेह श्रेंब हुड है कर दो मिलन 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 वह तो लडाई शुरू होते भाइक लेकर निकल गए सर कौन है मैंने पुछा कौन है मैं वहाँ पर उन गुंडों से तिरे लिए लड़ रहा था और तु वहाँ से भाग कर चलाया अरे इसान फरामुश मैंने न्यूस चैनल बिना बदले लगा रखा है अब चाकू हटा यार अगर तेरे साथ कुछ हुआ होता तो न्यूस चैनल की फ्लैश पट्टी पर अब पश्री तुमपर 34 साल तक शुक्र की जाया है यी मैंने तुमें पहले भी बताया था याद है याद है तो उस दिन तुमने क्या कहा था कि जब शुक्र में इतना खराभ समय है तो शणी होगगा तो क्या होगा सर, शाम को जीब तुम्हारा suspension order मेरे हाथ में आया, तो मुझे ऐसा लगा कि जो बात तुमने कहती हो सही है. लेकिन रेवति नक्षत के साथ शुक्र के शक्ती क्या होती है, ये बात आज शाम को जब ये एनोलप मेरे हाथ में आया तब मुझे पता चला हमारे राज की सुरक्षा मामलों को डिसकस करना चाहिए इसलिए आज दिल्ली में एक मिटिंग थी केंत्रिय मंत्री ने हमारे मंत्री से पूरी डिटेल्स मांगी है दो दिन पहले लोना अवला के पास हुए कार बम ब्लास्ट में एगरिकल्चर प्रेसिडेंट लोक सेवक बाल गंगा धरन भी मारे गए थे अपने लोगों से जितना हुआ उन लोगों ने केस फाइल कर दी है लेकिन दिल्ली वाले उस रिपोर्ट से सटिस्फाई नहीं है उस केस के बारे में उन्होंने एक फैसला लिया है आगे के इनकौरी तुमारे हाथ में सोपने कादेश दिया है अब डिपार्टमेंट के इज़त तुमारे हाथ में इंस्पेक्टर शिराम प्रिष्ट सर मैं यह अब क्या कह रहे हैं पर वो मुझे कैसे जानते हैं यही तो इसमें सस्पेंस है मारे गए बाल गंगा धरन के खांदान का एक लड़का सेंटरल हो मिनिस्टर के परसनल स्टाफ का एक भरोसे मन्द आदमी है तुमारी तरह जवान खून है और इस केस को हैंडल करने के लिए उसने सेंटरल मिनिस्टर को स्ट्रॉंगली रिक्मेंट किया है वही ओडर इस कवर में है इस तरह क्या देख रहें इंस्पेक्टर श्री राम सर थोड़ी देर पहले आपने एग्रिकल्चर प्रेसिडेंट लोक सेवक कहा उस बाल गंगाधर को लेकिन आपने एक बहुत जरूरी बात नहीं बताई कोची दिन पहले उस पर केस रजिश्टर हुआ है चार औरतों की इफ टीजिंग का इस तरह के कैरेक्टर की वजह से उसने बिजनेस में और राजनीती में किये बेवकूफी से समाज में कई लोग उसके दुश्मन बन बैठे थे इतना ही नहीं यूसुफ जैसे एक लफंगे को भी सजाना दिलवा पाने वाले इस यूनिफॉर्म को पहन कर इतनी बड़ी इन्वेस्टिकेशन के लिए जाऊंगा तो मेरी क्या हालत होगी इस बाल गंगा धर के मर्डर के पीछे तुमने जैसे बड़े लोग बताए वैसे लोग होंगे लेकिन मुझे अभी तक ऐसा कुछ लगता नहीं है मीडिया के जरियत तुम्हें भी पता चल गया होगा दक्षा दास नाम की 23 साल की इंजिनरिंग पढ़ने वाई लड़की ने इस खून को किया है उस बॉंबी स्पोर्ट में वो भी मारी गई है बाल गंगाधर के ड्राइबर संतोष के आखरे स्टेट्मेंट के हिसाब से दक्षा ने पूरी प्लानिंग के साथ इस जगन अवरात को अंजाम दिया यह हमें साब पता चलता है लेकिन इस दक्षा और बाल गंगाधर के बीच कोई पैचान या किसी भी तरह की कोई दुश्मनी हमारे सामने अभी तक नहीं आई है इसी एक पॉइंट पर इस केस का इन्वेस्टिगेशन मुझे बहुत ही थ्रिलिंग लग रहा है सर आपकी बात मैं पूरी तरह समझ गया लेकिन फिर भी श्री राब अब तक इंटर्फेर किये गए केसों की तरह ये कोई चुहे बिली का गेम नहीं है इस केस की इन्वेस्टिगेशन की सारी डिटेल्स इस फाइल में है एनिवे अल दे बेस्ट थैंक्यू सर शुरू से ही वो लड़की हमारे पीछे लगी हुई थी लोना वाला के आसपास ही वो जब मालिक ने मुझे जखा मैंने इसे साइट दी उसको आगे जाने के लिए हम लोग भी उसके साथ साथ चलने लगे दोनों गारी एक साथ चलने लगी तब उस लड़की ने मालिक के तरफ इशारा किया और फिर उसके बाद ब्लाश्ट हो गया तुम्हें क्या लगता है इससे देखने के बाद इसमें सोचना क्या है इस हालत में बेट पर पड़े रहने से अच्छा है कि ये मर जाता उसमें बड़ी बात क्या है वो बात नहीं है यार ये है कि इसमें मुझे शुरू कहां से करना चाहिए बाल गंगादर की तरफ से या फिर दक्षा की तरफ से सज बताओं तो इस केस में मैं थोड़ा सा कन्फ्यूज हो गया हूँ तुम्हारी बातों से ही मैं समझ गया था कि कुछ तो जरूरी बात है मुझे ऐसे ही कामों के लिए तो तुम हमेशा याद करते हो अब तक मेरी जितनी वाट लगी है उतना काफी नहीं है क्या श्री अरे मैंने तुम्हें पहले भी बताया है न कि अगर तू मेरे साथ रहता है तो मुझे एक कॉन्फिडेंस मिलता है लेकिन मेरे लिए ऐसा नहीं है यूसुफ के केस के बारे में मैंने तुझे बताया था अब तू अपने रास्ते मैं अपने रास्ते बारिश में धोबी को क्या परिशानिया होती है इस पर मैं एक बेहतरीन लेक तयार कर रहा हूँ उसी तरह से मैं बिना किसी डिस्टर्बेंस के अपनी लाइफ जी सकता हूँ, अब तो तू मुझे माफी कर अरे नहीं चाहिए, इस केस में मुझे तेरी कोई मदद नहीं चाहिए मैं अपने पक्के प्लान के साथ इस केस की इन्वेस्टिकेशन स्टार्ट करूँगा बाल गंगाधर के बिजनेस और राजनीती के टोटल दुश्मनों की लिस्ट है मेरे पार तुम देखना, मैं उन सब को पकड़ूँगा, वो चाहिए कितने बड़े वियाएपी क्यों न हो क्या कर लेगा तू? देख श्री, दौर लगाने से पहले इस केस के बारे में अच्छी तरह से सोच उसके बाद इन्वेस्टिकेशन शुरू कर सो सवासो पेज का नॉविल है ये बाल गंगाधर और सिर्फ दो तीन पेज की एक शॉर्ट स्टोरी है उस लड़की दक्षा की चाहो तो तुम दोनों पढ़ सकते हो, लेकिन हमें सिर्फ एक बात जाननी है इसका मतलब दक्षा जैसी शॉर्ट स्टोरी से शुरू कर सकते हैं, है न? बिलकुल हाँ, अब एक बात कन्फर्म है, मैंने अपने इन्वेस्टिकेशन की शुरुआत ठीक तरीके से किये वो भी तुझे पता चले भी न तेरे कहने के मुताबिक है, न मेरी अकल कमाल की साले, इस बात पर लाग तुझे नहीं, उस IPS की डिगरी देने वाले को माननी चाहिए, चल फूट अरे तु जा रहे, अरे रोग कहा है जा रहे तुझा आबे, रोग चोट साथी है साथी है मेरा तू साथी है, मैं जो दिया हूँ तो तू मेरा बाती है जीने की वजा वो ही साथी हो, साथी हो ओ चाहे पारिश हो या, गर्मी सरदी संग है यार मेरा वही शाम वो मेरा है सवेरा, ओ साथी हो साथी है साथी है मेरा तू साथी है, मैं जो दिया हूँ तो तू मेरा बाती है नदी की यार मेरा बैती धारा है आगर जो मैं हूँ मेरा वो की नारा है ओ वो चाहे बारिश हो या गर्मी सरती संग है यार मेरा वो ही शाम वो मेरा है समेरा साथी वो बाते हुआ है वो भाई नहीं मेरा है साथी पाते हुआ है अपने दिल की ओ मेरे साथी ओ मेरे भाई तु मेरा सब कुछ साथी वो चाहे बारिश हो या गर्मी सरती संग है यार मेरा वो ही शाम वो मेरा है समेरा वो चाहे बाते हुआ है वो चाहे बाते हुआ है नदी की यार मेरा वैदी धारा है साथर जो मैं हूँ मेरा हुआ की नारा है यार बिना जिन्दगी एक पल कटती नहीं जीने की वजा वो ही साथी ओ साथी ओ ओ चाहे बारिश हो या गर्मी सरती संग है यार मेरा वही शाम वो मेरा है समेरा ओ साथी है साथी है मेरा तू साथी है मैं जो दिया हुँ तो तू मेरा बाती है कितने साल की थी ये तब पंदरा साल की थी तब जब वो दस्वी में पड़ रही थी अखवारों में ये बहुत बड़ी ख़बर थी साब तब भी तुम यहीं पर थे जी हाँ इसका मतलब सुदक्षना के कतले के बाद से दक्षा की मौत तक इस घर में जो कुछ भी हुआ उससे तुम अच्छी तरह से वाकिफ हो हाँ अच्छो भाई जितनी बाते मैं जानती हूँ सर उससे ज़्यादा अच्छो भाई नहीं जानते हैं आपको जो कुछ भी पूछना है वो सब आप मुझसे पूछे सर ओके वैसे तो मैं सिर्फ दक्षा के बारे में जानना चाहता हूँ क्या थी वो और कैसी थी वो इसमें से आपके पहले सवाल का जवाब मैं दे सकती हूँ वो यह है कि जब मेरे पती शिवदा से एक अक्सिदेंट पर मारे किया थी तब दक्षा की उमर छे साल की थी और सुदक्षना बारा साल की थी उन दिनों मैं और वो एक ही कॉलेज में एक ही डिपार्टमेंट में प्रोफेसर थी एक करोड़ पती बाप की एकलोती बेटी होने के बावजूद जिन्दगी जीने के लिए मैंने नौकरी ढूंडी पती के मरने के बाद एक मर्द के बीना कोई औरत कैसे अपने जिन्दगी जी सकती है ये डर मुझ में आगया था कॉलेज में उनके बदले पढ़ाने आये वो आदमी मेरे जिन्देगी में भी उनके बदले आ गये थे और उस दिन के बाद से सब गलत होने लगा इस दुनिया में पैदा हुई एक औरत को गंधी नज़ा से देखने वाले उस आदम खोर आत्मी ने खुद की बेटी मानने वाली मेरी बेटी सुदक्षना के साथ दक्षा की आखों के सामने इस दिन मैंने सिर्फ सुदक्षना को ही नहीं खोया बलकि दक्षा को भी खो दिया उस दिन के बाद से वो मुझे मा कहकर नहीं पुकरती तीन साल बाद उसे बेगुना करार करके कोट ने उस आदमे को रिहा करने का अपना फैसला सुना दिया हाथ में चाकू लेकर दक्षा ने उस पर वार किया लेकिन अच्छी किसमत थी उसकी वह बच गया उसके बाद उस आदमी पर कोई वार हुआ क्या दक्षा की तरफ से मेरी जानकर के मुताबिक एक बार ऐसा और हुआ था जब वो ट्वेल्ट स्टेंडर में पढ़ रही थी शेहर के बुक स्टॉल में मरते दम तक अपने दूसरे बाप से बदला लेना आम सॉरी मुझे उनका नाम नहीं पता अरून अरून पानिकर मिस्तर पानिकर से बदला लेने की चाह दक्षा के मन में शुरू से बसी हुई थी शुरू से नहीं लेकिन जैसे जैसे दिन निकलते गया उसका बदला तेज होता गया इसका मतलब जब दक्षा ने बदला लेने का सोचा होगा तब उ मतलब बनता है मैं नहीं जानती सर बदले का तो पता नहीं लेकिन वो उस आत्मे को पहचानती भी थी यह ठीक से नहीं पता सर कि यह दक्षा करूम है घर आने के बाद जादा तर समय वो यहीं गुमसुम बैठती थी यह कंप्यूटर दक्षा का यह ना जी हाँ कैना यह प्लीज कि यहां पास में कोई स्टोन क्वारी है क्या ऐसी आवाज हमेशा आती है यह कोच एक किलो मिटर के दारे में वेपन्स वर्ल्ड.com फाराम्स वर्ल.com टॉटल डिस्ट्रॉयर.com आम्स अम्मिनिशन्स.com उसकी मौत के बाद में या पहले किसी और ने इस कंप्यूटर को इस्तमाल किया था क्या नहीं सिर्फ वही इस्तमाल करती थी क्यों सिर्फ कोई प्रॉब्लम तो नहीं है नहीं कुछ नहीं है नथिंग यहां अच्चु के अलावा घर में और कोई नहीं है मतलब नौकर चाकर कुखिंग और सफाई के लिए पास से ही कौरत आती है जब कभी उसका पती खाली होता है तो वो यहां आकर बगीचे की सफा कुछ का काम करते हैं उसका नाम क्या है कालू मैं इसे लेकर जाओंगा अगर कोई आगे आया तो पत्थर की तरह इसके खोपड़ी भी फट जाएगी बाल गंगाधर को मारने और खुद को खत्म करने के लिए दक्षा ने उस बॉम का इस्तिमाल किया था जिसमें 40% से ज़्यादा गन पाउडर इस्तिमाल हुआ था इसका मतलब वही धमाका पाउडर जो चट्टान विस्पोट के लिए इस्तिमाल किया जाता है मैं ये जानना चाहता हूँ कि तुमने दक्षा को सिर्फ धमाका पाउडर ही दिया था या उसके साथ सफेद पत्थर अलिमिनियम पाउडर को दो बोतल में मिक्स करके दिया था जो कि दो कारों को उड़ाने की ताकत रखने वाला एक रिमोट कंट्रोल बॉम था मैंने उस लड़की को बं तो क्या एक माचिस की तिली भी नहीं दिये सर वह बिल्कुल पागल लड़की थी सर अगर उसका पागलपन इस हद तक बढ़ गया तो मैं उसका जबाब क्या दे सकता हूं सरा कालू यह क्या है अब तक तुम पकड़े गए दारू पीकर मार पीट वाला केस नहीं है यह कतल हुआ है वो भी सुइसाइड बॉम्बिंग अगर तुम हमारा साथ नहीं दोगे तो हमारे शहर की पुलिस तुमसे कोई सवाल नहीं पूछेगी लेकिन दिल्ली पुलिस पूछेगी फिर टेररिस्ट या पाकिस्तान के साथ नाता जोड़कर सारी जिन्दगी जेल के अंदर मिताने पड़ेगी नहीं सैर मैं इसा बताता हूं मुझे जो भी पता है इसा बताता हूं वह बताओ वह लड़की अपने इस काम को अंजाम देने से कुछ एक महीने पहल अब जब जंक्षन पर तुम्हें पुका रहा था तब अंसुनी करके क्यों चले गए तुमने मुझे पुका रहा था कब ऐसे भोले चेहरे बनाकर मुझे बेवकूफ मत बना वो क्या है ना कि कल मैंने थोड़ी दारू पी हुई थी तो ऐसे पी हुई हालत पे तुम्हारे स बहुत प्यार करता हूं इतना पैसा देखकर तो मैं जारूं पीकर अपनी बीवी को रोज पीट सकता हूं यह पैसे उसके लिए नहीं दिये तुम्हें मेरे लिए एक चीज लानी होगी क्या चीज लानी हो बेटी अपनी मा को इस बात का पता मत चलने देना कि मैंने यह काम किया है अब ही मुझे बहुत दिन दिन्दा रहना है बेटी कोई कुछ भी जाने मुझे सके मुझे कोई परिशानी नहीं होने वाली है समाल के जाना बेटी विस फोटक पाउडर है कालू का स्टेटमेंट और दक्षा के कम्प्यूटर से मिले वेबसाइट एट्रेस दोनों को साथ मिला कर देखा जाए तो बाउम बनाने और किसी क्राइम को अंजाम देने में दक्षा ने किसी और की मदद नहीं ली होगी यह तो समझ में आ रहा है एक बाउम कैसे बनाया जाता है या जिनके बारे में हमने नहीं सुना होगा ऐसे modern weapons के बारे में सारी जानकरें इन साइट्स में पढ़कर मिल सकती है दक्षा जैसी brilliant electronics engineering वाली लड़की के लिए एक बाउम बनाने की technology जानने के लिए यह काफी है सर क्या हुआ कभीर तुमने एंक्वारी की जी हाँ सर अखिला देवराजन सुधा नायर एशले जेकब यहीं वो तीन औरते हैं जिसमें बाल गंगादर के फसने की खबर है इन में से पहले दो को उसने पैसे फेंक कर सिर्फ मामला ही नहीं दबाया बलकि दुबै और गोवा के आफिस में उन्हें एक अच्छे और हायर पोस्ट के लिए एक बहुत अच्छी आफर भी दी गई थी सर अगर कहा जाए तो बाल गंगादर को तो मरना ही था अगर इन दो औरतों में से नहीं तो किसी और चीन्टी ने इसे काटा है जी हाँ सर उसके बाद बची एक अच्छी चेकव बाल गंगादर की आखरी मचली वो बहुत ही गरी परिवार से थी हाँ मैं इस केस के बारे में थोड़ा जानता हूँ ये डांस रिहरसल वाला केस है ना जी हाँ सर कोर्ट में वो लड़की खुद ही अपने बलबूते पर खड़ी हुई थी लेकिन बाल गंगादर की ताकत के सामने उसे पागल और विश्या करार दिया गया और आखरी समय पर सारे सबूत और गवाह भी बदल गये और साथ ही साथ कोर्ट में उसका मजाग लाया गया अभी यह लड़की यहां पास में ही एक कॉन्वेंट स्कूल है सर वह वही रहती है विक्रम सर इस एशले और दक्षा के बीच में किस तरह का लिंक है हमें पता करना होगा और साथ ही उस कॉन्वेंट का फोन नंबर मुझे चाहिए ठीक है सर लेकिन वो लड़की की थोड़ी मेंटली डिस्टरब है मैंने पता लगाया था बेटी सुनो बेटी यह तुमसे मिलने आये कुछ पूछना चाहते हैं इनसे बात कर लो बेटी मेरा नाम श्री रामकृष्णा है मुझे तुमारी थोड़ी सी मदद चाहिए डरो मत बेटी एश्ली तुम इस लड़की को जानती हो क्या इससे पहले कहीं मिली हो या पहचानती हो या कोई कॉमन फ्रेंड अगर तुम इससे नहीं पहचानती तो ना बोल दो बेटी तुम अपने कमरे में जाओ फोन पर ही मैंने आपसे कहा था कि यह लड़की थोड़ी मेंटली डिस्टरब्ट हो गई है वो पहले ऐसी नहीं थी बहुत स्मार्ट थी बस उस केस के बाद ही यह अचानक कुछ बदल सी गही केस खतम होने के बाद जब प्रेस मीटिंग होई त तब से इसका संतुलन बिगड़ सकया कोई बात ने मैं किसी और से पूछताच कर लूँ मैं कॉन्विंट गया था तू उसकाम का क्या हुआ दक्षा को अडिंटिफाई किया उसने नहीं यार उसकी तरफ से मुझे कोई साफ जवाब नहीं मिल पाया तो आगे क्या सोचा दूसरा बाप अरुन पाने कर वो अभी कहा में लेगा वो मैंने पता लगा लिया है उसकी रबर के पांच एकड़ के खेती है उसी की देखभाल करता है कल्यान के आसपास है वो हमें तुरंट वहां पहुंचना है क्या हमें हाँ तुमें भी आना है लेकिन मैं मैं वहां क्य परत बहुत पतली चम रही है न बाबू? सारे पेडों पर तो बारिश का पानी है, तो मोटी परत कहां से बनेगी? हर शीट पर छशे बार पानी डालना, जब ये बाजार में बिखने जाएगी न, तो व्यापारी पैसे नहीं देगा क्योंकि मोटा ही कम है वो तो ठीक है तो तुम्हें दो बार की जानकारी है, किसी हद तक तो ठीक है, आमने सामने तो दो ही बार आई थी लेकिन एक बार मौका कुछ ज़्यादा करीब का था जब वो यहाँ पास से निकली थी तब आपने क्या देखा? उस दिन मैंने देखा कॉसेन, में बार आउक ज़्यादा के कॉसे तो प्रिख में लोगेर पिज्टा है वो समझ गई कि मुझे मारना इतना आसान नहीं है इसलिए उसमें किसी और को ढूंड कर माई ठाला मर भी कई तो क्या हुआ पापुलर तो हो गई ना ठीक है तो अब हम चलते हैं जरूरत पड़ेगी तो दो बार आएंगे अच्छा सुनो तुमने कहा था ना कि तुम्हें बैक पे है न हाँ वो बाइक से गिर गया था न वारित भाई बहुत होश्यार आदमी है उनकी बस एक बार की दवा से सारे दर्ध हवा हो जाते हैं हाँ हमें मालूम है ठीक है टाइम मिले तो आ जाना जरूर आएंगे क्या लगा तुझे यार अरुन पारेकर से मिलकर दक्षा और उसके फैमिली के साथ जो भी ट्रेजडी हुई उसमें विलन हुआ ये अरुन पानेकर लेकिन बाल गंगाधर जैसे तो समाज में हर दिन गंदगी फैलाते जा रहे थे परसनल रिवेंज के लिए अगर अरुन पानेकर को मारा होता तो समझ में आता है इसके जीने से ज्यादा खत्रा बाल गंगाधर के जीने में हैं सोचकर दक्षा ने उसे जान से मार दिया होगा इसका मतलब नौ साल की उमर का बदला वो पूरी तरह भूल चुकी है तुम य किसलर होगी क्या हुआ तुने जानता है नहीं रहे लेकिन कोई स्कूल मास्टर और उसकी बेटी लग रहे थे अच्छा एक नजर में लोगों को पहचानने वाले तेरे जैसे IPS का कहना ही क्या वह शुक्र है भगवान का कि तुने उसे किसी चर्च का फादर नहीं का क्या वो यह ओ बेवकूफ IPS वो मशूर आदमी देवासी है कुंदना देवासी पूना के बड़े बिजनसमेन में से एक है यह आज अरुन के लिए खाना लेकर आया है यह तो फिर पुलिस वालों को इसकी ख़बर क्यों नहीं है पुलिस रिकॉर्ड्स में देवासी पर आज तक कोई केस दर्ज नहीं है तो फिर मुझे इसे अरेस्ट करने दो अच्छा है बहुत अच्छा है यहां तो अरुन इसकुंदन देवासी के चाचा का बेटा है और जो उसके साथ आई है वो उसकी भतीजी है यह लोग यहां पर प्रेयर के लिए आये हैं यह बात देवासी अच्छ हां क्या हुआ शिरी तुझे अभी केके रोड के सिल्क एसल होटा लाना होगा बात क्या है वो सब तुझे मैं यहां आने के बाद बता दूगा जल्दी हाँ कर दो कर दोड्सराइड़ के तुझे मिल्मा अधिम्मा हाँ नाच अधि आगाद आगे बीचरे यह लोग अधि एक शेद रहें अधिका अधिया कान ने टाउद्ध कि अधिक अध्यक अधिक्र में आट काने दूग में अधिक ल handicap कुछ एक घंटे पहले ही यह हाथसा हुआ है सर इन बॉडिज को आइडेंटिफाय किया सिर्फ यह बॉड़ी आइडेंटिफाय हो पाई है सर कौन है यह साम जोर्च पलक इस होटेल का एक पार्टनर है उपरी माले से नीचे गिरा है वहाँ पर एक स्वेमिंग कूल है सर इस हाथसे का एक गवा भी है एक आई विटनेस इसी होटेल का एक स्टाफ है लेकिन उस दूसरे आदमी की बॉड़ी को हम आइडेंटिफाय नहीं कर पाए हैं सर इस आदमी को पहले यहाँ कोई नहीं पहचानता था सर तुम जानते हो इस सैम जोज को अभी तो मैं इतना ही जानता हूँ कि यह आदमी एक जमिदार है लेकिन शी दूसरे आदमी को मैंने पहले कहीं देखा है कहां देखा है वो कुछ याद नहीं आ रहा है अच्छी तरह याद कर याद आ जाएगा नहीं यार लेकिन मैं एक ऐसे आदमी को जानता हूँ जो दूसरे आदमी की लाश को देखकर ही उसे पहचान जाएगा कौन है वो मैंने उसे बुला लिया है आता ही होगा मिलन अब आगे क्या होगा अखिल को तुम जानते हो न शी अखिल के बहन इस होटल में रिसप्सनिस्ट है जब यह अपनी बहन को ड्रॉप करने यहां आया तो यहादसा हो गया तुमारे होटल पहुचने के कितनी देर पहले यहादसा हुआ था कोच दस मुट पहले ही हुआ होगा हल्चल होते यहां पर बहुत सारे लोग जमा हो के बारे में कह रहा था है यहाद में यह तो उस एम मैगजिन का एडिटर है ना हाँ वही सुख्राम और मिलन हेलो सर्थ हां बॉड़ी वहीं पर पड़ी हुई है ना हाँ मैं भी देख कर आता हूं साइड प्लीज क्या यार तु ऐसे बोर लोगों के साथ भी दोस्ती करता ह हाँ यार कॉलेज के समय मैंने कुछ ऐसे बोर फ्रेंड्स भी बनाये थे हुम् बिलन गॉड़ दा क्लिव जैसे हमने सोचा था ये वही है पिछली अगस्त की ये मैगजीन है सर प्लीज है वे लोग हुम हेरोईन शीतल का बाप है ये ये मोहन चंद ये और राइट सर बाकी सारी डिटेल्स इसमें है लेकिन मिलन मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि ये आदमी सैम के पास क्यूं आया अपनी बीवी और अपने सालों को मार डालने की धंगी दी थी इस सर यही वो आई विट्ने से जो मैंने बताया क्या ना में तुम्हारा जो मौन क्या देखा तुमने जब रेस्टोरेंट में कस्टमर थोड़े कम हुए तब मैं सीगरेट पीने ऊपर चला गया था सर तो अले तुम क्या चाहिए तुम्हें कौन हो तुम तुम से ही पूछाओं मैं क्या चाहिए तुम्हें मैं तेरी जान लेना चाहता हूँ और वो में लेकर ही रहूँगा यहिए रहाओ् रहूँगे हूँगsst कर दो कर दो अ लुग कर दो कि प३पारी वह ओखख़ कि उट नब उट seguir हुआ कि और आ en चैनल, हुआ याई याई रहाए हुअ हुअ बचाओ मुझे बचाओ मुझे मुझे, मुझे चुर जने बचाओ कि है कि है इस है कि है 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 थे अगाओ है हुआ है सेम हमेशे हना स्विमिंग के लिए आता था क्या किया यह सर सुभा एकसर्सायेज के बाद वह सीधे यहीं आते थे उस दूसरे आदमी को पहले यहां कभी देखा है नहीं सर कबीर सर इसका स्टेटमेंट लेकर इसे छोड़ दो सर चलो तेंक्यू सर आगे बताओ As a primary assumption मुझे लगता है कि बाल गंगाधर के ब्लास्ट के साथ दक्षा का मरना और होटल सिल्क कैसल के 11 फ्लोर से गिर कर सैम जॉच के साथ मोहंचन का मरना इन दोनों में मुझे कोई लिंक नजर आ रही है इन में सबसे जरूरी बात यह कि अपने खुद के दुश्मनों को जीवन दान दे कर किसी और को मारा गया है जिसको न तो पहले से कोई जानता था और नहीं किसी के साथ दुश्मनी थी बड़ी बेहन की मौत का जिम्मेदार सौतेला बाब था जिसके दुश्मन थी दक्षा और पैसो और पबलिसिटी के लिए बेटी का इस्तमाल करने वाले उस मोहंचन की दुश्मन थी उसी की भीवी इनके पीछे कोई पैरलेल मूवमेंट तो नहीं है पुराने नेक्स लाइट की तरह कतल हुए लोगों के साथ कातिल खुद भी मारा गया है यह कुछ अलग किसम की चीज़ है इस तरह का कतल अभी तक सामने नहीं आया है सर यह सरदर्द बनने वाला है इस मोहंचन के बारे में तुम्हें कोई डीटेल्स मिली क्या केवल उस मैगजिन के अलावा मिली है सर दो साल पहले कल्लैन के टैक्सी स्टैंड में यह ड्राइवर था मोहंचन वहीं से मुझे सारे डीटेल मिली है यह लो तुम दुनों ने जो जो मंगाया था वो सारा सामाल ले आया हूँ अब जो तुम दुनों बेने खुब खुशी से दीवाली मनाओ यह लो यह तुम्हेरे लिए अपनी कमाई के सारे पैसों का तुम बेटियों के लिए सामाल ले कर आते हो चाहे तनख्वा कम ही क्यों न मिले लेकिन बीवी लीसी और अपने दोनों बेटियों का खयाल बिना किसी परिशानी के मोहनचन रखता था मोहनचन के साथ लीसी के भाई रॉय की कुछ जमती नहीं थी एक बार जब वो अपनी बहन से मिलने आया तब उसने बोला कि वो शीतल को अपने दोस्त के साथ प्रडूस की अलबम में हिरोईन लेना चाहता है मैंने तो बस कह दिया हर किसी को ऐसा मौका दुवारा नहीं मिलता है यह जान लो देखो रोई, मैंने कहा था न, अगर इसके पापा राजी हुए तो मैं भी सौ परसंट राजी हूँ यह सिर्फ मा बेटी का ही सवाल नहीं है वो उस मौके को इतने आसानी से छोड़ना नहीं चाहता था मा बेटी को मो माय के लालच में उसने फसा ही लिया बस एक बार लड़की एल्बम में चेहरा दिखाने आई थी अब वो फोल टाइम हैदराबाद में है तेलगू फिल्मों में अरे इसमें सोचने वाली क्या बात है अगर भाई ने कहा है तो कुछ तो बात होगी न इसलिए घबरा रहा हूँ देखो मेरा भाई हमारा नुकसान तो नहीं चाहेगा इतना तो मैं अच्छी तरह से जानती हूँ वैसे भी इसे एक्टिंग कहा आती है लेकिन मुझे तो पूरा कॉन्फिदेंस है ना पापा सिनेमेटिक डांस में पिछली बा स्कूल के यूथ फेस्टिवल में मैंने पहला प्राइस लिया था दिल से तो वो राजी नहीं हुआ था लेकिन बीवी और बेटी की जित की वज़े से शीतल को अक्टिंग के लिए पॉमिशन दे दी अक्टिंग के वज़े से अगर पढ़ाई में कोई दिक्कत आई ना तो समझ लेना मैं तुम दोनों माँ बेटी को कभी माफ नहीं करूंगा पहले तो दो तिन अलबम्स में उसके बाद मैगजीन के फ्रेंट पेज में वो आने लगी उसके बाद भी जब ऑफस नहीं मिले तो माँ बेटी का एक्टिंग का सपना वहाँ खत्म हो गया होगा ऐसा मोहन चन ने सोचा लेकिन शूटिंग लोकेशन पर और होटल के रूम्स में मोहन चन के जानकारी के बगएर लिसी और शीतल चांस मागने जाने लगे इसके अलावा शीतल को हिंदी में छोटे मोटे रोल भी मिल गए उसके बाद दूसरी लेंग्वेजिस में भी ग्लैमर करना उसे बहुत पसंद था इसलिए बहुत सारे आफ़र्स उसे मिलने भी लगे अधार वो जो टोपाला शूट अबारी डारेक्टर जीनिस अधार अच्छा एक्तम सब अच्छों आएगा पास क्लास आएगा सब थोड़ा पैसा और नाम मिलते ही मोहंचन की बाद को खारिच करते गए लिसी और शीतल डार्लिंग तुम परेशान मत हो अरे मैं हूँ ना चिंता किस बात की है देखो मैं तुम्हारा ख्याल रखूँगा तुम हीरोईन बनकर रहोगी टॉप की हीरोईन करें कि जान ले लूँगा क्या करें छोड़ें छोड़ें पागल हो गया हो मैं तुझे भी माट आलूँगा अरे आव यह क्या कर रहें मेरे घर पर आकर तुम लोग गंदी हरकते कर रहे हो मैं सब को काट डालूँगा अपने आपे को खोने के बाद से मोहंचन पागलों की तरह रियक्ट करने लगा अपने लोगों के लिए वो दुश्मन लगने लगा आखिर लिसी और शीतल घर छोड़कर चले गए अच्छा सुन तू अपना फैसला नहीं बदलने वाली ना नहीं मैं अपने बापा को छोड़कर कहीं नहीं जाओंगी चल मेरे सचन मैं तेरे को तेरे बाप के परस नहीं चोड़ सकती चला जाओंगी उस दिन उनके साथ ना गई उनकी छोटी बेटी शिखा को रॉय और लिसी जबरदस्ति पकड़ कर ले गए मोहंचन ने उसी दिन कल्याण के ठाने में एक रिपोर्ट लिखा दी और वो रिपोर्ट लिखाने के बाद रॉय और उसके लोगों की धमकियां मोहंचन को मिलने लगी बेटी अब आखिर मेरे पापा की उधारी चुकाने के लिए मैंने फिल्म लाइन में काम शुरू किया विना बियाज तो पापा गर नहीं आए इने के बाद हमेशा मेरे पापा हम लोगों को मारते थे पापा ने हमसे कभी प्यासे बात नहीं की अब आखिर में शीतल ने भी बाप के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया मोहंचन बिखर गया और घर बार छोड़ कर कहीं चला गया इन आखरी की दिनों में ये मोहंचन कहां था इसका सुराग मिला कोई कुछ दिनों के लिए वाशी के किसी रिसॉर्ट में वेटर था ऐसा सुना गया है घर और जमीन बेचने के लिए एक दिन घर वापस आया था मोहंचन लिसी और रॉय को मार डाले का कहा था ये बात उसके दोस्तों ने हमें बताई है यहां एक बात सोचने वाली जरूर है जैसा बाल गंगाधर का करेक्टर था वैसा ही सैम जॉज का भी था चाहे होटल बिजनेस हो, इवेंट मैनेजमेंट हो या केरियर गाइडन्स में हो उसके बहुत सारे दुश्मन बन गए थे जैसा कि आपने शुरू में कहा था, कि हो सकता ही एक पैरलल मूवमेंट हो या फिर उससे भी ज़्यादा हो, इस बात का हम लोगों को पता लगा नहीं होगा मोहनचन और तुमने कितने दुनों तो कि यहां साथ में काम किया मोहनचन बस यहां दस महीने पहले ही आया था हम, वो यहां काम क्यूं कर रहा है, क्या उसने कभी तुमें यह सब पता है नहीं सर, दो-तीन महीने से वो छोटी पड़ था, जब पूछा गया तो कहा कि उसकी तबियत ठीक नहीं है मोहनचंद से मिलने यहां कोई आता था क्या कोई दोस्त रिष्टेदार या और कोई मैंना ऐसा कुछ कभी देखा नहीं सर लेकिन हाँ कभी-कभी उनकी छोटी बेटी का फोन जरूर आता था दो-तीन बार उसने चिठी भी लिखी थी एक बार चिठी मैंने भी देखी थी सर क्या लिखा था उसमें मा और मामा उसे जबरदस्ती फिल्मों में एक्टिंग करने के लिए कह रहे हैं लेकिन मोहनचंद इस बास से राजी नहीं था चाहे केस करके आउसका खूल करके ही सही वो अपनी बेटी को वापस लाने चला गया था उन लोगों के पास दूसरों को परिशानी में डालना पुलिस का काम नहीं है चाहे कोई कितना भी परिशान क्यों न हो जिसका पूछने का काम है वो पूछेगा और जिसका बोलने का काम है वो बोलेगा यहां आप क्या जानने के लिए आये हैं यह जानना है कि मोहनचंद ने यह सब क्यों किया यह सवाल आप मुझसे क्यों पूछ रहे हैं मुझे आपकी छोटी बेटी से मिलना है शिखा से वो यहां पर नहीं है फिलहाल मैंने उसे होस्टल भेज़ दिया है और शीतल वो वो अभी हैदराबाद गई एक फोटो शूट के लिए अभी उससे नहीं मिल सकते हैं मैं जो सवाल पूछ रहा हूँ उसके जवाब देने की उमर और जानकारी आपको है मगर अगर आप जवाब नहीं देना चाहती तो अगर तु बार बार इसी तरब बीच में घुसने की कोशिश करेगा तो मैं चुक नहीं बैठने वाला अब तेरी ये जबान मेरे सामने दुबारा नहीं खुलनी चाहिए लड़कियों की कमाई खाने के वज़े से तेरे शरीर में बहुत चर्बी चड़ गई है ना ये सब चर्बी एक ही बार में निकाल कर रख दूँगा समझा ना आज की मीटिंग यही खतम लेकिन कल दुबारा मिलेंगे सिर्फ तुम्हारी बेटियों के साथ और याद रखो सिर्फ इतना ही नहीं उसके बाद घर के हर एक बंदे को लाइन में खड़ा करके मैं सवाल पूछू था वरनाइस की तो वर अख़ा स्वाद की तो डलो आजब कर समे एया जा जाभ सकता म oyster गोजें, अजू भीoking आस्या के ज़ी है एसलिती आस्झी मीशा गजा जब आसे मार सबस्ऽल sanctuary इससे एक बारे को प्स्ना जिड़ो लेक है, खेसारी मीश дién當 Treaty झाल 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 बोल बे देवसी कुंदन्धा देवसी वो ही से अपने साथ लाए थे सालों साथ जो बिजनेस तुम करते आये हो मुझे उसकी कोई डीटेल नहीं सुननी है तुमसे कल्लेंड में रहने वाले अरुन पने करके घर पर पूना में रहने वाले आशली जेकब कैसे पहुंची मुझे मत मारो मैं सब बताता हूँ जिन भी लड़कियों के साथ छेड़ चाड़ और रेब होता है उन पर मेरी स्पेशल नजर हमेशा रहती है कस्टमर में उनकी बहुत डिमांड रहती है इसलिए जज के फैसला होने के बाद जब मैं उस लड़की से मिलने उसके घर गया तब उसने धक्का मार कर मुझे अपने घर से निकाल दिया लेकिन एक दिन जब मैंने कुछ सोचा भी न था तब उसका ही फोन आया और मिलने के लिए मुझसे कहा उस दिन आपने ठीक ही कहा था जब बाग में कूदी गये हैं तो लप्टों से क्या डर ना वही मैंने भी ख़का देकर बाहर निकाला था तब मैंने तुम्हारे बाहर के कलेंडर में अपना मोबाईल नंबर लिख दिया था वही काम आया ना इसलिए तो मेरा नाम देवासी है ठीक है आप सब बाते एकदम साफ साफ करते हैं तुम्हें क्या चाहिए बिजनेसमेन या राजनेता य जब वो उनके बायो डेटा पूछती थी तब वो खुद कहती थी उसे पसंद नहीं आया है कहकर वो अपनी जान को हमेशा बचाती रहती थी ऐसे ही मैंने उससे एक बार इसाफ साहब के बारे में मैंने उससे जिक्र किया तो वो बहुत ज्यादा इंट्रेस्टेड हो गई और वो उनसे मिलने के लिए हां कर दी जैसे वो इसका ही इंतजार कर रही हो उसके बाद जब मैं उसे इसाफ साहब के पास ले गया अरे तुम आभी तक गई नहीं वैसे माल कैसा है बस एक बार देखा उससे बहुत अच्छी लड़की है दुनिया में यह काम बहुत साफ साफ होता है बस आप उसे यही समझा देना यही मेरी गोजारिश है ठीक है मैं आप चलता हूं कल सुबह जल्दी आने की दरूवत नह सकते हो अतलब आपको यह लड़की बहुत पसंद आई है हाँ चल ने कल तो तुम्हें कब पता चला कि अरुन और अशली मर गए है आज ही सुबह इसाक साहब के बंगले के बाहर जब मैंने बहुत सारी पुलिस और भीड को देखा वहां पर और जानकारी लेने के बाद मैं तुरत वहां से वापस चला आया अगर तुम्हारी बातों में से कुछ भी छूट निकला तो तुम्हारा क्रिया करम इसी पुलिस स्टेशन में हो समझ गए कबीर सर इस पुण्यात्मा के सारे कपड़े उतार कर इसे लॉक अप में बंद कर दो कलम इसे कोट ले जाएंगे स अरुना रैशली के पोस्ट मोटम रिपोर्ट के मुताबिक दोनों के शरीर में पुटेश्यम साइनेड के जाने से मौत हुई है जिस रूम में हमें डेट बॉड़ी मिली वही पर हमें ये लिप ग्लॉस की शीशी भी मिली इसमें पुटेश्यम साइनेड है लाब में ये क्लियर हुआ है कुछ दिन पहले एशली कॉन्वेंट से घर के लिए निकली थी वहां से आरुन के बंगले तक पहुँचने की बात देवासी के स्टेटमेंट से क्लियर हो जाती है लेकिन उसके बात हुए हादसे का कोई एविडेंस नहीं है बस अनुमान लगाया जा सकता है इन्वेस्टिगेटिंग ओफिसर होने के ना थे क्या तुम बता सकते हो कि क्या हुआ होगा बताता हूँ सर वह देवासी थो गया उसे भगाने के लिए बहुत मेहनत करने पड़े है इतना मेकब क्यों कर रहा हुआ है तुम तो वैसे बहुत खुबसूरत लगती हो आँ प्यक्षे करें ऊ.. करें तो रहांक करें फ्युम्न फ्याञ.. लग अ.. त्युम्न अर्ण बहांक कि विर्ण बताव और तो घर रहां.. रहां.. खिर फिल्ग.. वृष। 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 कि लिपिश्टिक लगा कर किसी करके एक लड़की अपने दुश्मन को मारती है यह सब किसी कहानिया नौवेल में हो सकती है लेकिन रियल लाइफ में भरोसा तो करना ही पड़ेगा न सर क्योंकि मैं सिर्फ अपना एक अनुमान ही बता रहा हूं यहां तक पहुँचने के पीछे कुछ रीजन्स भी हैं मरने से पहले अरुन और एशली के बीच कोई शारिरिक संबन नहीं बना यह पोस्ट मॉटम रिपोर्ट कहती है सिर्फ इतना ही नहीं एशली अरुन के घर शाम 6 बजे पहुँची थी और देवासी उसे वहाँ छोड़ ही हुई है इसका कोई निशान नहीं मिला जैसा कि सर आपने पूछा क्या रियल लाइफ में ऐसा हो सकता है यहां हमें पिछले हुए तीन कतल में सिर्फ एक ही लिंक मिला है इन में मोड ओफ ओपरेशन ही अलग है लेकिन एक जैसे दो हाथ से बाल गंगाधर और दक्षा सैम जोज और मोहंचन दोनों सूसाइड केस है एक तरह से क्राइम की हिस्ट्री में शायद ऐसा केस पहली बार हुआ है अपने दुष्मन को एक दूसरे से बदल कर बदला लेना ऐशली का बदला उसके दुष्मन बाल गंगाधर से लिया दक्षा नाम की लडगी ने और दक्षा के दुष्मन अरुन का कतल करके ऐशली ने उसका बदला पूरा किया अगर हम इसी फॉर्मेट पर सोचें, तो सैम जॉर्ज और मोहनचन के इंसिडेंट पर थोड़ी रोशनी डाल सकते हैं ये है मोहनचन की बीवी लीसी और ये है उसका भाई रॉय इने ही मोहनचन अपना दुश्मन मानता है, इने मारने की बात इसने अपने दोस्तों से भी कही थी लेकिन ये दोनों लोग अब भी जिन्दा है, जैसे दक्षा मारी गई, लेकिन कुछ दिनों तक अरुन पानी कर जिन्दा रहा था वैसे ही तो क्या दुबारा कुछ होने वाला है? जी हाँ सर, सुबूत हमारे पास नहीं है, इसलिए हम सिर्फ सोची सकते हैं जैसा कि तुमने कहा, उसके मताबिक यहां उसे सैम जॉर्ज का दुश्मन हो सकता है न? एक्जेक्ली सर, लेकिन वो दुश्मन कौन है यह पता लगा कर उसे जिन्दा कानूनी हिरासत में लेने के बाद ही ऐसे टाइप के इस कतल में कितने लोग शामिल है और किस तरह यह हम जान पाएंगे लेकिन उसके पहले हमें करना होगा इंतिजार नहीं सर कल आ जाएंगी हाँ पक्का सर मैं कह रहा हूँ ना है है अधराबाद से रेटी का फोंदा 15-16 गाने की शूटिंग करेंगे वो अरे मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है यह सब क्या कर रहा है क्या हुआ सर टाइम हो रहा है कब खतम होगा यह इंतिजार कीजिए वो एस पी हमारे खिलाब कर देगा जानकर कह रहा हूँ सब तुम्हारे पापा तुमसे मिलने स्कूल आते थे यह बात तुम्हारे मम्मी और मामा जानते थे नहीं और उन्हें पता भी नहीं चलना चाहि के फिल्मों में काम करवाना चाहते हैं पापा यहां आओ और अजिस सब रोक लो यहीं लिखा था उस लेटर के बाद तुम्हारे पापा तुमसे मिलने आये थे हां आये थे मुझे वापस पाने के लिए पापा ने कोट में केस भी की थी उसके लिए पापा ने एक अच्छ चाहे जो भी हो शिगा तुम हमसे बेफिक्र होकर बोलो यहां तुम जो भी बताओगी बाहर नहीं जाएगा बो बेफिक्र होकर बोलो उस दिन जब पापा मुझे लेने के लिए आये थे उस रात को बाप इसे लेकर जाओगे ऐसे तुमने क्या कर लिया इसे अपने साथ ल परतन मजवाओगे मुझे नहीं चाहिए यह सब जूठी प्लेटें धुलवाने के लिए नहीं ले जा रहा हूं इतने सालों तक जैसे मैंने तुम लोगों को पाला अगर यह मेरे साथ जाएगी न तो जिस संसकार में तुम इसे अभी पाल रही हो उससे अच्छा रखूंगा तो तुम इससे लेकर जाओ लेकिन उससे पहले कोर्ट में तुम्हारा केस लड़ने के लिए जिस वकील को साथ लेकर आये हो ना उससे तुमसे कुछ बूचना है वो क्या है न महांचन सुबह तुमने जो हमसे डिसकस किया था ना वैसा तो कुछी भी नहीं है इस केस में मैंने भी काफी बार सोच कर देखा चाहे हम इस पर कितनी भी भैस क्यूं न कर लेकिन कोर्ट हमेशा नाबालिक लड़की को मा के साथ रहने का ही फैसला देगी तो अभी जो रॉय कह रहे हैं उनकी बात को माल लो जो प्रकुत्ते दूसरों की दारूपर जीने वाले कुत्ते तुमुझे सला देगा तेरी तो मैं ना गुस्सा नहीं चाहिए अगर ऐसे ही करते रहोगे तो भी अभी जहां ये वकील बैठे थे वहां इस केस का जज़ भी ब अगर वो भी साथ छोड़ देगा ना तो मुझे क्या करना है मुझे पता है मैं तुम दोनों को मार कर अपने बेटी को ले जाओंगा ख़ ख़ मुझे हुँे घडूँ MUR AL मुझे arc तो मुझे एप मुझे झ्गार कारी कारी मटनुक्त ओदो dol गुझे मिडियों मुझे परिए को जो हो जो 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 जोता है पापा सिर्फ तुम्हारी मां से बदला लेना चाहते थे नहीं इतना सब होने के बावजूद भी मेरे पापा को मा सक बिलकुल शिकायत नहीं थी इन सब के जिम्मेदार रौय मामा ही थे अगर वो नहीं होते तो हम लोग सुक्षान्ति की जिन्दगी जीते पापा हमेशा यहीं बात कहते थे हाँ अब तुम लोग जा सकते हो जरुत होने पर दुबारा बोलाएंगे क्या है सद जो जानना था वो मिल गया थोड़ा कुछ जान गये हैं बाकी भी हम जान ही लेंगे तुम जा सकते हैं चलिए शिखा तुम बेफिक्र होकर जाओ अब कोई भी तुम्हें जबरदस्ती फिल्मों में अक्टिंग करने के लिए नहीं कहेगा चलो चलो जैसा सोचा था हमने अब नेक्स्ट अटेंप्ट इस रॉय पर ही होने वाला है जी हाँ सर और वो भी कुछी दिनों में बट फ्राव है नहीं पता सर हो सकता है जैसे दक्षा एशली और मोंचन को बतकिस्मती से सही इंसाफ नहीं मिला उसी तरह कोई आदमी रॉय को मारने के तैयारी कर रहा होगा और वो कौन है ये जानने के लिए हमें सैम जॉज के भूत काल के बारे में जानना होगा सर अर्जुन सिंग हाँ सर सभी लोग मुझे इसी नाम से भुला तुम्हारे और मारे गए सैम जॉज के बीच क्या प्रॉब्लेम होई थी परेशानी ऐसी तो कोई परेशानी नहीं थी सर तो फिर सैम ने क्यों दो साल पहले थाने पुलिस स्टेशन में तुम्हारे खिला फ मुझे का एक पुराना दोस्ता है यो मेरे पहचान वाला है इसी की वजह से मैं से मिला और शेरू के जहरी मुझे वह सब करना पड़ा कैसे काम कौन से गलत काम करना था सैब से जोग ज सब जानते हैं उसकी पहले कहानी कुछ और थी किसी समय में यह ऐसा नहीं था सर दोस्ती के नहते बिना काम के घूम रहे सैम को शेहर बुला कर अपने पास अच्छा काम दिया और उसके बाद ये उसका पार्टनर भी बन गया सर और पार्टनर बनने के बाद शेरू ने उस पर आँख बन करके भरोसा कर लिया लेकिन वो सैम को सिर्फ इस्तिबाल कर रहा था उसने शेरू से सिर्फ पैसे और पद नहीं कमाया उसकी इकलोती बेहन को बहला फुसला कर उसे भी अपने जूटे प्यार के जाल में फसा लिया जब शेरू को ये सब पता चला तब तक बहुत देर हो चुकी थी बेहन की जिंदगी भी बरबाद हो गई थी बहुत चालाग था सैम पैसे का घोटा ले किया और मानने की कोशिश कहकर शेरू के खिलाफ रिपोर्ट करवाद पैसे भेंक कर कोर्ट से उसने शेरू को सजा दिलबा दी तीन साल की कहत कुछी दिन पहले वो जेल से बाहर आया है जब सैम को किसी न नहीं मारा तम मेरा अनुमान शेरू पर गया जेल से बाहर आने के बाद शेरू आपसे मिलने आया था? हाँ आया था मुझसे कुछ पैसे भी मांगे थे और मैंने दिये भी अब ही वो कहा मिलेगा? जब उससे मिलने आया था तब दादर में था उसके बाद वहां से खाली कर गया अब कहां होगा पता नहीं ठीक है अरजुन सिंग तुम जाओ अगर ज़रूरत पड़ी तो दुबारा बुलाएं जी सर्थ और हां कहीं अगर शेरू से तुम मिलो तो हमें इत्तिला कर देना ज्यादा इमोशनल मत बनना जी वह शेरू शेरू कुमार इससे पहले ये केस ऐसा ही चंदर शेखर के पास था सब कहते हैं इस केस की फाइल पढ़ने पर ऐसा लगता है जैसे किसी थ्रिलर केस की फाइल पढ़ रहे हो हर एक पल की जानकारी इसमें दी गई है ये भी उनका एक तरीका है इन्वेस्टिगेशन के दौरान जो भी न्यूज अख़बार में फ्लेश होती है उसे कलेट करते हैं ज्यादा तर तो सिंगल कॉलम में आने वाली न्यूज होती है क्या हुआ सर? जैसा कि तुमने कहा जारतार अख़बारों में आने वाली न्यूज इनर पेज में सिर्फ फिलर के रूप में आती है बट फॉर दिस इस इंटायले डिफरेंट उस समय के इन्वेस्टिगेटिंग ओफिसर ने स्पेशलिस पर मार्क भी किया है जब बाकी सारे पेपर्स में लगबख एक जैसी ख़बर आई है तो सिर्फ इस अख़बार में ये तरीका अलग क्यों है लेकिन सर ये तो शाम का पेपर है स्पार्क वैसे बाकी सब अख़बारों में कितनी जिन्यूनिटी होती है ये तो मैं भी जानता हूँ लेकिन अर्जुं सिंग् के वैयन के मुताबिक कही सारी बातें इसमें भी लिखी हुई है इसका मतलब अर्जुं सिंग की तरह शेरुकुमार को अच्छे तरह से जानने वाले ने ही ये न्यूज लिखें हैं वो अनिरुद है ये अनिरुद हमें चाहिए पता करो अभी मैं स्टेट यूद्ध फेस्टिवल की रिपोर्टिंग कर रहा हूँ क्या बता है स्पाथ हाँ शाम का अखवार है उसमें कोई अनिरुध है मुझे उसकी डीटेल्स चाहिए अरे यार पांच स्टेज को कवर करने के लिए सिर्फ हम दो लोगों को आफिस से भेजा गया है थोड़ी भीड कम होने दे फिर मैं पता लगा लेता हूँ लेकिन एक बात कंफर्म है स्पाथ नाम से कोई भी अखवार हमारे शहर से नहीं निकलता ठीक है सर ऐसा है कबीर सर हाँ कबीर सर मैं अभी रॉय के घर पर खड़ा हूँ उसकी वीवी कहती है कि वो सुबा से बाहर है लेकिन कहा गया कुछ बताया नहीं उसने नहीं सर ड्राइवर भी साथ ही गया है मैंने दोनों के मोबैल पर कुशिश की रॉय का फोन स्वीचाफ हो रहा है और ड्राइवर का फोन रिइंग हो रहा है लेकिन वो उठा नहीं रहा है ठीक है सर वो मैं करता हूँ सर शिट फोन आफ करके कहा गया ये साला आखिर बचानता नहीं यह मौत उसके सर पर नाच रही है किसी और काम के लिए नहीं उसे उस हत्यारे से बचाने के लिए पूछ रहा हूँ, वो कहा है इसने जो कुछ कहा वो सच है सर वो सुभा हमें बिना बताए, यहां से चले गए उतर बे सर यही है रॉय का ट्राइवर सुभा रॉय इसे के साथ गया था तुमने इसे कहां से उठाया? चांदनी बार में बैठा था, वो इसे इसे उठाया रॉय कहा है? एक आदमी आया था, मालिक उनके साथ चले गए है किसके साथ गए है और कहां चले गए है? इस सॉले तो आगे में कुछ बोले गा है? आ तेरे को यहीं छोड़िये, छोड़िये सर बताता हूँ मैं, मैं बताता हूँ सर रॉय सर विरार की जमीन का सौधा करने काए है अकेले? नहीं, उनके साथ एक ब्रोकर भी था ये बात बाहर किसी को पता ना चले ऐसा हमसे बोले थे, इस्पेशली लिसी मेडम को सुनाना, बेहन को बिना बताया अपने नाम पर जमीन खरीदने की जल्दी में है तुमारा भाई टैक्सी ड्राइवर मोहंचंद की अमीर पतनी लिसी अगर तुमारे अंदर का वो पतनी का दिल अभी मरा नहीं है तो एक बार फिर सोचो अब तक तुम जिसे पाना चाहती हो, क्या सच में वो एक मुनाफ़ा है? कौन है वो? जो रोई के साथ गया हो ब्रोकर मुझे सच में नहीं पता की कौन है वो और नहीं मैं उसका चेहरा पैचान सकता हूँ नाम भी नहीं पता ये था क्या? अगर तुमें सच बताओं तो मेरे पास इसके लिए इतने पैसे तो नहीं है अभी लेकिन जो रेट तुमने बताया वैसा हुआ तो ये मेरे लिए खुदी एक बहुत मुनाफ़े का सौदा होगा ये मैं सोचता हूँ अगर ऐसा हुआ तो मैं तुमें बहुत फाइदा दूँगा होगा न साथ मैं इसे जरूर पुरा करूंगा जैसा मैं बाहर दिखता हूँ ऐसा लोग समझते हैं पॉपलर फिल्म हिरोईन का मामा मैं मैंनेजर हूँ लेकिन हमारी सिच्वेशन तो हम ही समझते हैं पैसा क्या हुआ है? कोई सिच्वेशन प्रॉबलम? बताने जैसा नहीं है जीजा जी के मरने के बाद मेरी बहन के बिहेब में बहुत बदलावा गया बस यूँ समझ लीजिए कि वो सब मुझे बिलकुल पसंद नहीं था हाँ सच में उस लड़की की अभी की सारी फिल्म है फ्लाव है अब तो बस छोटी लड़की से कुछ उम्मीदे बची है लेकिन वो मेरी पहुंच से बाहर है अभी बुरा समय है मैं जानता हूँ कि मुझे क्या करना है अब तुम कुछ भी नहीं कर सकते हैं क्यों बै आज तु अपनी बीवी को कहके आये था ना कि वापस नहीं आएगा वनवे पे जा रहा है तुम क्या कर रहे हो तुम क्या करने वाले हो यहां से अब हम दोनों उठने वाले हैं पर लोग की दराब शेरू गाड़ी हैं रोको जबे लकवास बंद कर यह है सकत्रव कर पाड़ कर का सिए अशाहर बंद करोको हैं रहा है तुम क्योथ कर दोड़ी कर अईक्द धर 2 नहीं है वाफ दाने यख अध़ी है कोज़ भaalップ बुम का हुँ अवाँ од चया है ओूँ़फस् तून हो भुछ हो भुछ फसता कि अजिए तै कि अज़ हुआ इज अढ़र दिए स करें नहीं पैने को भी सकते हैं और भी समय पैसे लिए नहीं है वाल झाल कーデスト कर दो कर दो कर दो की ख Really कर दो ब tugyने दो यह बना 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 ब मार बना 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 अर्फपट जित दित वे डो अज़े तंदंदू वे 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 Watch == Shadow, look down! Look down, Shadow! अचो प्रबटें! मैं एक पर चेयो! मैं एक पर चेयो! मैं एकिलो इघा एक मैं एक बहुब एक लिए एक ला एक लिए आ कशलम है इससे कई ज्यादा मैं भोगटच चुका हो जिसके गालती मैंने की भी नहीं थी तेरी तो मुझे भी देखने दे शाने तो कब तक नहीं बताता बता जहें मुझे मार डालो लेकिन मैंने बताऊंगा मैंने बताना चाहता और सिरीज में आखरी था क्या? नहीं बताऊगा बता दक्षा ऐश्ली और मॉन्चन से तु कहां मिला? बता सले नाई नाई बता हो गया तुम दढ़गा हो क्या अगर यह मर गया तो उसका जवाब कौन मैं कोण देगा बनाऊ कर。 अगर यह मर गया तो उसकी से मिल ने लंग तेरी तुम तुम इधर आओ इधर आओ सुनो सार मुझसे कह रहे हो नए आपको नए छोटे साब को तुम से शांत रहे कि उसकी बातों को सुनना बस और इस बता चाहे कुछ भी हो जा तुम उसके उपर हाथ नहीं उठाओगे दिस इस माई ओर्डर सर मैं आपको एक बात सच बताता हूं सर बोलो इस अंधे कानुन के देश में शेरु कुमार की तरफ से एक भीक अशन बाजी मत कर जो बताना है बता सलेव गुस्सा होने की जरूरत नहीं है साब आपने मुझसे पूछा था न कि रौ इस सिरिज में आखरी है या नहीं नहीं इस उसके बाद एक और है हम सब के लिए वो बहुत ही जरूरी कटल है वो बस एक बचा है फिफ्ट और फाइनल कौन है वो एड़ोकेट नाराएंड सेंग जाके उसको खुचो पता चल जाएगा हमने की सच्चाई से कई ज्यादा बड़ा सच है उसका मरना अब मैं तुमें एक मर्द बाप के वेटे हो तो नाराएंड सेंग को कौन मारने बाला यह पता लगा कर रोक के दिखाओ सालिट तिरी तुम सब्सक्राइग करने के बाद भी एक शब्द नहीं निकलवा सके हम लिटर से अगर कुछ नहीं बोला तो नार को जैसे साइंटिफिक चीजों की मदद दे लेंगे हम वैसे भी एक फैशन है आजकल सर आप मौके की नजाकत को समझ ही नहीं रहे हैं कोट की पर्मिशन के बाद शेरु कुमार पर कोई साइंटिफिक टेस्ट करके उसका मुझ खुलवाएंगे तो उसमें कम से कम दस दिन का टाइम लग जाएगा जैसे शेरु ने बोला ये सिरीज में आखरी कतल नहीं है तो अगला अटम जल्दी होगा सर चूकि हमने शेरु को जिन्दा पकड़ लिया है तो अब हम लोग क्या करें हैं सर आप जानते हैं न उस नारायन सिंग को जानता हूँ मैं अच्छी तरस एक समय पर रमन कुमार वक्किल की तूती बोलती थी वो चाहे तो किसी को भी खूनी बना सकता था बसे उसी का नया वर्जन है ये नारायन सिंग पुराने सारे लोग तो चले गए ये एक सीटिंग के पांच लाख रूपे लेता है उस पर भी ये अपने हिसाब से केश चुनता है खून या चोरी के केश कभी नहीं लेता अब पहराने या लड़की के रेप का ही केश लेता है इसका मतलब ये है कि अब दक तो इनके बहुत सारे दुश्मन बन गया होंगे हाँ ऐसा कह सकते है विद फुल परफॉर्मेंस मुझे देखना है इस अड़ोकेट नाराएंट सिंग को योर आनर मेरी मुवाकिल जिस आदमी के अपने माबाप से भी ज्यादा इज़त करती थी उसी ने उसके साथ दुश्मन किया जिसकी वज़े से सिर्फ शारिरिक नहीं पलकी मान सी कष्ट भी हुआ है इतना ही नहीं इनके कर्मों की वज़े से शिक्षा जैसे सम्मान्य पेशिका भी अपमान हुआ है इसलिए मैं कोर्ट से अपेल करता हूँ कि इन्हें कड़ी से कड़ी सजा दी जाए That's all, Your Honor Anything to ask Mr. Narayan Singh? Yes, Your Honor नेहा पंडित जी हो आपके सामने जो खड़ा है एलेक्स साक्या वो तुम्हें कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाता था? जूअला जी इसका मतलब जन्तु शास्त्र जी हाँ इन्सान के साथ साथ सभी तरह के जीवों के लैंगिक और जैविक पर क्रियाओं के सुक्ष्म अध्यान को जन्तु शास्त्र कहते हैं और ये बात हम सभी अच्छी तरह से जानते हैं है ना? क्यों? सही कहा न मैंने? सही कहा इसका मतलब बाकी के साइन्स सब्जेक्ट के मुकाबले इसमें कुछ ज़्यादा मिच मसाला होता है है ना? हमारे कालेज के दिनों में साइन्स के हमारे साथी हमेशा एक बात पर मजाग किया करते थे अगर कभी मेल टीचर हमारी क्लास में जियोलोजी पढ़ाने आ जाते थे तो लड़किया कभी एपसिंट नहीं होती थी ठीक वैसे ही लड़के लोग भी करते थे तो बताओ जब एलेक सर पढ़ाने आते थे तो तुमने कुछ ऐसा फील किया नहीं मैंने ऐसा कुछ फील नहीं किया जोट तुम जोट बोल रही हो ये बात तुम्हारे चेहरे पर साफ दिखाई दे रहा है सम्मानिय कोट की अनुमती के साथ आखरे दिन के नहा के सेक्स हार्मोन एनलैसिस की ये लैब रिपोर्ट है एक अठारा साल के उमर की लड़की में आम तोर पर हमेशा सेक्स्वल हार्मोन के काउन 25 से 222 होते हैं जब 25 से 221 नॉर्मल होते हैं लेकिन इस लैब की रिपोर्ट के मुताबिक नेहा में 262 पाया गया जो की नॉर्मल काउंट से कहीं ज़्यादा है इस पर मैं एक रियल लाइफ एक्जामपल भी दे सकता हूँ यूरॉनल यहां ख़ड़े साबू को तुम जानती हो जानती हूँ कैसे जानती हो इनके भाई की कार में मैं स्कूल जाती थी अकेले नहीं और भी बच्चे साथ होते थे तब तो साबू भी तुम्हें बच्पन से जानते होगे जानता हूं सर कुछ दूसरी तीसरी क्लास से ही यह लड़की कार में आने जाने लगी थी सर तब यह बहुत इनोसेंट बच्ची हुआ करती थी लेकिन जब थोड़ी बड़ी हुई यह कोई एर्थ नाइन्थ में आई होगी तब हाँ हाँ बोलो जब एर्थ नाइन्थ में थी तब बाकी बच्चों के मुताबिक इस बच्ची का भी हैवियर कुछ अलग हुआ करता था पर डिकुलरली लड़कों के साथ इसका कुछ गलत टच् मैं एसी स्कूल के एक लड़के को अपनी कार में लाना बंद कर दिया था सार उसके बाद मुझे देखकर ये मेरी तरफ से मगू फेर कर चली जाया करती थी विवेक ये सर तुम्हारी नेहा से कैसे पहचान होई प्लस टू में हम दोनों साथ थे साथ में मतलब एक ही क्लास में बाकी बच्चों की तरह तुम दोनों के बीच वैसे ही दोस्ती थी या कुछ और ही था जी नहीं सर हम लोग शादी करने का प्लैन किये थे क्यों नहा ये जो कह रहा है वो सब सच है क्या सच नहीं है ना बताओ इसका कहना है कि इसके पास तुम्हारे दिये गए लव लेटर्स ग्रीटिंग कार्ड्स सब रखे हैं मैंने कभी इससे प्यार किया था ये सच है ओके इतना काफी है विवेक ने भी यही कहा था अभी तो फिल विवेक ये बताओ तुम लोगों का रिलेशन्शिप क्यों टूटा मैं इससे बहुत पसंद करता था इसका सिनियर भी था मैं तो इससे शादी भी करने वाला था ले थे इसका लाइफ दूब रिपार पेड़ा हां मैं देखा सिर्फ कोर्ट के एक तारीख में ये लड़की कितनी फेमस हो गई सब आपका चमतकार है तो मैं अब बज जाओंगा न वकील साब तुम परेशान मत हो हम सब कुछ कर सकते हैं इतना कापी है बस एक्सक्यूज में येस हलो मैं श्री रामकृष्णा हूँ एस पी मुझे आपसे थोड़ी सी बात करनी है परस्नल मैटर तो ये बात है मेरे प्यारे IPS साहब मुझे कोर्ट में कदम रखते 30 साल हो गए है 1982 में गोवा से मैंने अपने केरियर की शुरुआत की थी हर बार मैं अपॉजिट पार्टी की तरफ से ही हाजिर होता हूँ तब से लेकर आज तक मेरी जिन्दगी में अब तक इस तरह की परिशानियों का को मेरे से बड़े बहुत सारे नामचीन लोगों ने मुझे कई बार खतम करने की कोशिश की लेकिन उन में से आज तक कोई भी मेरा बाल बाका नहीं कर पाया इस सीरीज में अब तक चार मर्डर हो चुके हैं और सब वेरी वेल प्लैंड थे पांचवे में हमने आपका नाम सु मेरी बात ध्यान से सुन लो मैं अपने रोज के काम में कोई बदलाव लाना नहीं चाहता एडवोगेट नारायन सिंग हजार साल जेने का आपका सपना पूरा होगा लेकिन हमारी पुलिस आपको कहीं जाने से नहीं रोकीगी इस कतलकी सीरीज ने हमारे लोगों के सामने बह चूर बन गया जिस से घलत लोगों का केस जीत कर यह आगे बढ़ता गया यही है एडवोकेट नारायन सिंग के करियर की हिस्ट्री अब हमें कहां से शुरू करना चाहिए साथ नारायन सिंग द्वारा लड़े और जीते गए केसों में से डाउटेड पोसंस की मैंने एक लि उसके सीनियस द्वारा रैगिंग करके कतल किया गया केस है यह इसमें कृष्ण मोहन के बड़े भाई रामनात के बारे में भी लिखा हुआ है केस के चलते और केस के बाद अपोसिट वकील के साहारे नारायन सिंग पर अटेक करने की कोशिश की है आज के दिन यह रामनात कह रहा है क्या कर रहा है और आज भी वह नारायन सिंग से बदला लेना चाहता है या नहीं इसी तरह से होगा हमारा इन्विस्टिगेशन एक बात का ध्यान रखना अनुमान अनुमान ही है हमारा असली हतियार इसलिए हर चोटी-चोटी गलती पर भी हमें ध्यान से कदम रखन चाहता है यह दुश्मन का होना और मर्डर की कोशिश यह सब मैं अपने प्रोफेशन का एक हिस्सा मानता हूँ इन सब बातों को अपने प्रोफेशन का हिस्सा मत कहिए वकील साहब मैंने आपके करियर का इतिहास देखा है पिछले 30 सालों में जितने केस आपने लिये हैं सच्चाई को तोड मरोड कर कानून के साथ धोखा करने में आपको एक विजित्रा आनंद मिलता है अगर तुम्हें किसी पर शक हो तो तुरंट मुझे फोन कर देना यस सर हलो सर उस कृष्णा मोहन के बड़े भाई रामनाथ से मैं मिला अभी ये एक बड़े मंदिर का पुजारी है नहीं सर इस पर शक करने जैसा कुछ भी नहीं है अगे दिन लीव इम और गो तो दे नेक्स हलो शरी तुने उस दिन मुझसे अनिरुद्ध के बारे में पुछा था ना वो शाम के अखवार वाला मैंने उसका पता लगा लिया है तु कब तक फ्री होगा वोना मैं तुझे मैं तुझे शाम को फोन करता हूँ हाँ क्या बाई मुझे यहां बुलाया तुने अपने किसी पुराने दोस्ते मिलवाने वाला है क्या नहीं ऐसा नहीं है बताता हूँ और बाकि 19 लोग इसमें फसे थे केस के फैसले के कुछी दिन बाद मेरी मर गई और उसके कुछ दिन बाद उसके माबाब भी मर गए पंजी के जिस चर्च में मैं पहुँचा वहां मैंने उनको सिर्फ कबर की रूप में ही देखा लेकिन कुछ जानकारियों की सहायता से ही मुझे एक बात और समझ में आ गई उस रेप के बाद मेरी गर्ववती हुई जब कोड का केस चल रहा था तब उसके डिलिवरी हुई मैंने मेरी के बेटे को ढूणना शुरू कर दिया तब मैं पहुँचा कन्या गिरी ओफनेज में उसके बाद वो दसवी तक सेंट एलोशे स्कूल में पढ़ा पर वो लड़का कौन है यह में जान पाया इस केंपस में आने के बाद वो भी उसके पढ़े इस क्लासरूम में आकर बताओ बिना बाप के नाम वाले एक नाजैस बच्चे को जिसे मेरी पॉल ने जनम दिया था वो तुम ही हो न शिरी मैं ओर फनेज़ोर स्कूल के रेकॉर्ड बुक में ने मिलन पॉल नाम देखा था वो तुम नहों इसके लिए मैंने आखरी मिनिट तक प्रार्थना की थी इसी क्लास में मैं तुमसे पहली बार मिला था तुमसे दोस्ती की थी जब मैंने चाना कि तुम्हें एक अनाथ हो तब तब तुम्हें एक दोस्त से बढ़कर मैंने चाहा फिर भी फिर भी तुने मुझे शिरी, अब मेरी बात भी तुझे सुननी होगी अब तुम क्या कहना चाहते हो, वो मिलन बॉल तुम नहीं हो नहीं, स्कूल में और अनाथाश्रम की रिकॉर्ड में जो तुमने नाम देखा, वो मेरा ही था एक समय ऐसा था जब अखवार और लोग, पंडजी के उस लड़के मेरी पॉलोस के बेटे को उसी नाम से बुलाते थे जो नाम थोड़ी दिर पहले तुमने बताया, दर रियल पास्टर्च बस, इसके बाद मुझे सिर्फ एकी बात जाननी है, एड़ोकेट नाराएंट सिंग को मारने वाले और जिस पांचमें आदमी को हम ढूण रहे हैं वो तुम ही हो ना, हाँ, तो इतने सालों तक मेरे साथ ही रहकर मुझे धोखा देता रहा ना नहीं शुरी, तेरी आखों से आखें मिलाते हुए बिना डरे मैं ये कह सकता हूँ, कि मैंने तुझे कभी धोखा देने की कोशिश नहीं की, तुम्हें सब कुछ पता चल चुका है ये जान कर ही, सारा सच मैं यहां तुम्हारे सामने बताने आया हूँ यार जब अरिश तोने का समय आ तो सच तो बताना ही था, है ना तुझे जो पसंद हो वो कह सकता है मुझे यार, दुष्ट कहले, पागल कहले, बेवकूफ कहले, लेकिन उससे पहले, तुझे वो सुनना होगा जो मैं कहना चाहता हूँ जैसा कि तुमने कहा शिरी, कि 19 लोगों की रेप की वज़े से मैरी गर्भ होती हुई थी, यह मुंबई में पहली बार था जब उस रेप केस का जश्न कोर्ट में मनाय जा रहा था, तब मैं पैदा हुआ, काले कोर्ट और खाकी को देख देख कर मैं बढ़ा हुआ, इस तरह जैसे मेरे बच्पन की शुरुआत हुई, कोर्ट की चोखट या वरंडा पर ही मैं सोता था, तुमने ही उन लोगों को जान बूच कर वहां बुलाया, उन्हें भजा कर ब्लैक मेल करने की कोशिश की, कोर्ट के अंदर जब किसी की इज़त की धज्यां उड़ाई जा रही थ नारायन सिंग जैसे ब्रिलियन्ट वकील के परफामन्स से प्रहावित होकर उसके पक्ष के सारे लोग बाइज़त रहा हो गया उसके बाद मेरी माँ सिर्फ दो मेहने ही जिन्दा रही, मुंसे पाल्टी के किसी बागीचे मेरे दादा और दादी मजदूरी करते थे, उनकी तबियत बिगड़ने लगी, तब मैं उन्हें एक बोज लगने लगा उस समय एक लोकल नेता ने सलाह दी, कि मेरे साहरे सिक्रेटरेरेट के सामने सरकार के खिलाफ एक अंशन करे, अनिश्चे काल के लिए जो अंशन रखी गई थी, वो बस साथ ये दिन ही पुलिस ने उखाड फेक दिया बुढ़े दादा और दादी के साथ मुझ जैसे मासूल बच्चे पर भी पुलिस में अपना आप प्याचार किया उस हाथ से के कुछी दिनों बाद मेरे दादा जी चल बसे और उसके कुछी दिनों बाद दादी भी उसके बाद मैं कन्यागिरी के अनाथ हर्श्रम पहुचा पढ़ने में बहुत अच्छा था इसलिए और फेंस के वार्डन ने मुझे ले जाकर सेंट औलसिस स्कूल में दाखला दिलवा दिया दोस्तों के साथ पढ़ते पढ़ते मैं अपनी पिछली जिंदगी पूरी तरह भूल गया बच्पन में मेरी बातें शेयर करने के लिए मुझे एक लड़की दोस्त के रूप में मिली मैं हमेशा उसकी आँखी देखता रहता था मुझे आज तक समझ नहीं आया कि वो लड़की मेरा प्यार थी एक दिन शाम को क्लास से जाने के बाद वो दोबारा वापस नहीं आई बुरी तरह से रेप होनी की वज़े से वो मर गई वो कौन थे उसे तुम अच्छी तरह से जानते हो सुदक्षणा तक्षा की बढ़ी बहन इस केंपस में मैं तुम्हारे साथ हंसता बोलता तो था लेकिन अपने दिल के घाव को मैंने कभी नहीं बताया एक अनाथ होने के अलावा मैंने अपने बारे में तुम्हें कभी कुछ नहीं बताया और ऐसे ही एक दिन स्टाप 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 मैंन स्टाप अजो तुम दक्षा हो ना हाँ मुझे पैचाना मैं मिलें पैचान बताने की जरुत नहीं जानती हूं तो तुम मुझे इग्नोर क्यों करती रहती हूं हम बार बार तुमिलते रहते हैं मैं तुमसे मिलना ही नहीं चाहती थी जाओ मेरे खिलाब केस कर दो रच्छा यह क्या है रच्छा क्या हुआ तुम्हें I lost my car key क्यां I don't know I don't know anything क्यों रच्छा क्यों कियों अपने आपको बरबालत कर रही हूं तो यह मै। किसे? मेरे लिए एक नया जटका था ये 14 साल के बाद भी दीदी को मारने वाले को मारने का बदला दक्षा में वैसा ही था तब मुझे एहसास हुआ कि दक्षा उसी दर्द को जेल रही है उसी दर्द के एहसास से गुजर रही है जो न्याय ना मिलने से पैदा होता है सच से दुदकारने का दर्द तो फिर के शेरू, ऐशली और मोहन चंद? बताता हूँ ये उस वक्त की बात है जब बाल गंगाधर और ऐशली का केश चल रहा था उस वक्त वो खबर मैंने ही रिपोर्ट की थी बस वही मेरी ऐशली से पहचान हुई एक बार एक होटल में मैंने मोहन चंद को देखा मा, मेरे पापा है वो एक फेमस पेंटर मौहमा दली उस होटल में उस समय रुके हुए थे जब मैं उनका इंट्रिव्यू लेने पहुचा उस वक्त अब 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 और अब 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 करो तुम क्या चाहिए तुमें वह लगता है में घलत रूम में आ गया है जाओ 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 आएस यहस हलो कुछ एक घंटे के बाद जब मैं मौहमाद अली के कमरे से बाहर निकला तब मैंने देखा तो फिर अनिरुत के नाम से शेरु के बारे में अखबार में खबर तुमने ही दी थी, है ना? हाँ, जब मैंने अपने पत्रकारिता शुरू की थी तब, ऐसी विवादास्पत खबरों के लिए मैं इस पेट नेम का इस्तेमाल करता था, वो अनिरुत है तो कब तुमने ये सब कुछ डिसाइड किया? वो चार कतल करने के लिए दुश्मनों को बदल कर मारना बदले से ज़्यादा ये हमारे लिए एक हास परिहास की बात थी, चाहे कोई कैसा भी हो, लेकिन कानून और नियाए के साथ बुरी तरह खिलवार किया गया था अपने दुश्मन को खत्म करने के बाद इस नियाए और कानून के बीच जीना हम लोगों को रास नहीं आया इसलिए दुश्मन के साथ मरने का फैसला कर दिया शिरी, जैसा तुम सोच रहे, मैंने वैसा तुम्हें कोई दोखा नहीं दिया इन्वेस्टिगेशन के दौरान, तुमने जो भी काम मुझे सौपे, उसका मैंने कभी भी गलत इस्तिमाल नहीं किया मुझसे जो कुछ भी हो सकता था, मैंने उतनी तुम्हारी सहायता की, जो आज भी कर रहा हूँ हो सकता है तेकिन इस सिचुईशन में, मैं तुमसे जरा भी दोस्ती नहीं निभा पाऊंगा तुम मेरी सहायता की पॉंच से बहुत दूर जा चुके हो अब तुम्हे इन दोनों के साथ जाना होगा, अभी जो कुछ तुमने मुझे बताया, वो सब कोर्ट के सामने भी बताना होगा उसके अलावा, अब तुम्हारे पास कोई और रास्ता नहीं है चलिए सर वो मेरे ओफिस की बाइक है, उसे कोई लेकर जाएगा, मैं किसे को बुला देता हूँ अचफिस हाएग्ध़ को किसे बताद की बाइब थे लेकर की बाइब किसे लेकर की यसे लेको नहीं है किसे बतार प्लाव प्योराे स Wash आपार वा किसे उन्हीं है तूम्हा प्लवा वर वार में वार! झाल झाल झालो पूँ झालो जड़ फिर दे लिएम झालो और प्लते हैं झाल प्रप्रोप प्लाजा प्रॉग झाल प्लाजा झाल è कर दो कि लुओा और शुओा की लुओा की लुओा रख' को मिलाद नाया मिलाद मैं गोलिट एला दूमना मुझे इसा बिलकुल नहीं लगता सर अगर वो हमारी दोस्ती को एक्स्प्लोइट कर रहा होता तो इस investigation में कई बार वो चाता तो मुझे कहीं भी भटका सकता था लेकिन हर बार में उसके करीब आता गया यह जान कर भी उसने रोकने की कोशिश नहीं थी तो तुम अभी भी मानने को तयार नहीं हो फिर मैं क्या समझाओं तुम्हें लेकिन तुम्हारी दोस्ती की हो जैसे अगर एडवोकेट नाराएंड सिंग को कुछ हुआ तो फिर उसके जवाबदार सिर्फ तुम होगे नहीं सर आपका एक सबॉडिनेट ओफिस होने के नाते या मिलन का दोस्त होने के नाते मैं वादा करता हूँ एडवोकेट नाराएंड सिंग को ही नहीं किसी को भी मिलन पॉल नहीं मार पाएगा हलो मैं हुशी मिलन तु खत्रे में फस्ता जा रहा है इससे तुझे पीछा हटना होगा नहीं शीरी अब मैं पीछे नहीं हट सकता क्योंकि अब इसका नाम सिर्फ बदला नहीं है ये कर्म है मेरा मिलन तेरे नाराएंड सिंग को मार देने से समाज में कुछ नहीं बदलने वाला एक गिरेगा तो दस लोग खड़े हो जाएंगे मैं जानता हूँ पैसे के दम पर नाराएंड सिंग को बचाने वाले बहुत सारे है लेकिन एक औरत की भावना से खेलने वाला मरेगा ये मेरे लिए काफी है और जब उसे मारने के लिए मैं हूँ तो दूसरों के जैसे मैं अपनी जिन्दगी नहीं जी सकूँँगा शुरी तुम जानते हूँ कि मैं तुम्हारे पास आऊँगा और सरेंडर करूँगा तुम मेरे पास आकर सरेंडर करोगे ये मैं जानता हूँ लेकिन एड़वोकेट नाराएंड सिंग को मारने के बाद नहीं उस हलो हलो मैं देश के किसी पुराने क्रांतिकारी का बेटा हूँ अखिल ये समझ कर तुम्हें यहां मेरे पास ले आया लेकिन सभी को ऐसा ही सोचना चाहिए इसलिए पूछ रहा हूँ मेरे बारे में सुनने के बाद तुमने क्या सोचा नेहा जो कोई भी तुम्हारी सिचेशन में होता वही करता जो तुमने किया बोलो क्या हेल्प चाहिए तुम्हे अगर मैं सही कह रहा हूँ तो ये नाराण सिंह का फोन आया होगा तुम्हारे पास कॉम्प्रोमाइज मीटिंग के लिए हाँ उसने दो दिन पहले मुझे इसी बात के लिए फोन किया था लेकिन उस समय मैंने उसे रोडली बात की थी अब ऐसा नहीं करोगी तुम तुम उसे फोन करो और उसे बोलो कि इस महिने की सत्रह तारीक को होटल इंपिरियल सूट में जैसा के उसने पहले ही कहा था एक कॉम्प्रोमाइज मीटिंग के लिए तुमें खुद उसे बुलाना होगा मेरा नारायन सिंग तक पहुँचने का यही एक सेफेस्ट वे है तुम दोनों की मीटिंग कुछ केसों के जरिये जरूरत से ज़्यादा बेहसाब दौलत कमाने की वज़े से भूत पूर सुप्रीम जजज देवराज राने पर आरोप जिसे कुछ वकीलों का समर्थन प्राप्त है इसी महिने की सत्रह तारीक को होटल इंपिरियल सूट में एड़ोकेट नारायन सिंगी उस कमेटी का हैड है मिलन इस बिच कुछ भी करने में बहुत ख़तरा है यार और मैंने सुना है कि कुछ लायर्स, कुछ समाजिक वरकर्स सब मिलकर उसी रोज वहीं पर कोई रैली निकालने वाले हैं मुझे बता है जिए S.P. से लेकर सारी पुलिस उस वक्त होटल के सामने इंतजामात में ही लगी होंगी इसलिए मैंने उसी 17 तारिक को अपना फंक्शन तै किया है उस दिन सभी लोगों की आँखें सुप्रीम कोर्ट के उस जच के सम्मान कार पर ही लगी रहेंगी बस एक को छोड़ा सिर्फ एक इंसान ऐसा होगा जिसे अगर हमने धोखा दे दिया तो हमें कामिया भी मिल जाएगी क्या कर रहे है इस भी तुम भीड को देखकर मज़े लेते खड़े रहने के लिए है तुमारी फोर्स लेसन विदिन 10 मिनेट्स हमारा चीफ गेस्ट आ रहे है अगर उन्हें कुछ हुआ तो समझ लेना उन्हें कुछ न हो जाए आपको खुदी देखना होगा आपके इस फंक्शन में आपके चिफ गेस्ट से ज़्यादा यहां की पुलिस चाहती है कि हमेशा के लिए यहां शांती बनी रहे हलो मैं नहीं हाँ हाँ नहीं हाँ बोलो मैं अभी ओटल के पास ही हूँ कि यहां पुलिस और लोगों की भीड़ है इसलिए अंदर नहीं आतकती हाँ वो तो है मैं जल्दी फ्री होने की कोशिश करता हूं मैं वेट करूंगी यहां होटल के पीछे कोई कंस्रक्शन का काम चल रहा है मैं वहीं मिलूंगी ओके वहां जिए थी के लुटल के लिए जीम,न्बर कारोड़ा है जाँ क्रुट लुटबमर की sends दोङाँ खाल आट मुझ बाल्या हुक होँ हाद कर लोगो की शार दी कि मिलुद की ब conviction sudah जह्या ज़ए bu अधाव पीछे अधाव यहां का महौल बहुत ही खराब हो चुका है यहां इतनी पुलिस है तुम्हें लोगों को भगा नहीं सकते नहीं बिल्कुल नहीं सर इनको भगाने जितनी फोर्स हमार पास अभी नहीं है लेकिन अगर हमने इनके ऊपर लाठी चार्ज कर दिया तो यह आपके लिए भी घातक हो सकता है सर दूर आप ही बताए हम क्या करें अधूरु आधा अधाव जादू नहीं हुआ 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 सर प्लीज वापस चले जाए हुआ ड्राइवर गाड़ी पीछलो कीम उले मोगा घरे समय हुआ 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 हम जाए हुआ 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 हा कीम और, यह overdiguis सहिंक já choby हुआ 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 प्ली बाईताएपन उन चीमान मिटिंह Knights Land of the Republic कर दो कर दो एंसलोर लिगान। हलो, हलो निहा, तुमने जहां कहा था मैं उसी होटल के पीछे वाली कंस्ट्रक्शन साइट पर हूँ, तुम कहा हो, हलो निहा, मेरी आवाज आ रही है न? कौन हो तुम? कौन हो, मेरे साथ, ऐसा क्यों कर रहे हो तुम? हाँ, तुम जानते हो मुझे, अच्छी तरह से, इसी जबान से तुमने कई बार मारा है न, उसी बंदसीब आवरत मेरी पॉल का बेज़ा हुने है, तुझे खत्म करने के लिए अब तक इस मौके को में तलाश कर रहा है। कर तो कर दो हैं तरहा है। कर दिल सबस्क्राइब दो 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 भूज़ अज़ मिलन नहीं नहीं मिलन मिलन शरी छोड़ मुझे शरी छोड़ मुझे शिरी मिला जयो हमाद Gerade Millen Millen, कर दोजयend जो में कर दोजय जयो कर दोजय मैं Millen produce आढधा एक बभर को तराइएं । मिलार आख चुर जे चॉर जे मैं चे। लग कर वब में हो UK बैंडरार के अच़ form यह ङ मिलन, बसकार, बसकार, मिलन, मिलन, नहीं, मिलन, नहीं, मिलन, मिलन, बसकार, मुझे तुछ चाहिए, मुझे तुछ चाहिए, मिलन, मेरी पास, मिलन, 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 मिल के शब को बुझ में सा啊 के एक हुग में सा कुई की कि ứcित 195 दॉब करता के बुछ छो ङो बुल हुँँँँटर दो! हुँँँँटर! कर दो दो अब रहा है झाल झाल